नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज दिन भर की तमाम 10 बड़ी खबरों के मुख्य समाचारों के संस्करण में। जी हां दोस्तों, इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगी आज दिन भर की 10 बड़ी खबरें। तो जान लेते हैं आज की पहली बड़ी खबर। चुनावी रैलियों और जनसभा को लेकर इलेक्शन कमीशन का बड़ा फैसला, जारी हुई नई गाइडलाइन। जी हां दोस्तों, पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव को लेकर चुनाव आयोग ने सोमवार को नई गाइडलाइन जारी कर दी। आयोग ने कोरोना के बढ़ते मामलों के बीच चुनाव प्रचार से संबंधित पाबंदियों में बड़ी राहत दी है। नए दिशा निर्देशों के मुताबिक अब प्रत्याशी और कार्यकर्ता 20 की संख्या में डोर टू डोर कैंपेन कर सकेंगे। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें, चुनाव आयोग ने जो दिशा निर्देश दिए हैं उनके अंतर्गत पार्टी या पार्टी के उम्मीदवार अब 1000 लोगों के साथ बैठक कर सकेंगे। इसमें स्थानीय एसडीएम के दिशा निर्देशों का भी ध्यान रखना होगा। 11 फरवरी 2022 तक किसी भी रोड शो, पदयात्रा, साइकिल, वाहन या फिर जुलूसों पर प्रतिबंध जारी रहेगा। डोर टू डोर चुनाव प्रचार के लिए लोगों की संख्या 10 से बढ़ाकर 20 कर दी गई है। इस दौरान कोरोना उचित व्यवहार का पूरा ध्यान रखना होगा। इंडोर बैठकों में शामिल होने वाले लोगों की संख्या को बढ़ाकर 300 से 500 कर दिया गया है। यह ध्यान रखना होगा कि बैठक में हॉल की क्षमता के 50% लोग ही शामिल हो। इसके अलावा दोस्तों, इन बदलावों के अलावा 8 जनवरी 2022 को जारी गाइडलाइन के सभी दिशा निर्देश और प्रतिबंध लागू रहेंगे। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, बीजिंग में 18 महीनों में सबसे ज्यादा कोरोना केस, कई इलाकों में लॉकडाउन। जी हां दोस्तों, चीन में होने वाले विंटर ओलंपिक में अब केवल 4 दिन बाकी है। तमाम सावधानियां बरतने के बाद भी बीजिंग में जून 2020 के बाद सबसे ज्यादा कोरोना संक्रमित सामने आए हैं। नेशनल हेल्थ कमीशन की रिपोर्ट के मुताबिक रविवार को बीजिंग में कोरोना के 20 नए मामले सामने आए। सबसे ज्यादा संक्रमित फेंगताई जिले में मिले। 4 फरवरी से शुरू हो रहे इन खेलों को कोरोना मुक्त कराने के लिए चीन ने बीजिंग के आसपास के कई इलाकों में लॉकडाउन लागू कर दिया है। इसके कारण बिना किसी जानकारी के 20 लाख से ज्यादा लोग अपने घरों में कैद रहने पर मजबूर हो गए हैं। वहां के अधिकारियों ने कई आवासीय परिसरों पर लॉकडाउन लागू कर दिया है। साथ ही अधिकारियों ने शहर के 20 लाख लोगों के टेस्ट की प्रक्रिया भी शुरू कर दी है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, पश्चिम बंगाल में मुख्यमंत्री और गवर्नर आमने सामने, गैस चैम्बर वाले बयान से नाराज ममता बनर्जी ने ट्विटर पर राज्यपाल को कर दिया ब्लॉक। जी हां दोस्तों, पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने सोमवार को राज्यपाल जगदीप धनखड़ को अपने ट्विटर अकाउंट से ब्लॉक कर दिया। यह इस बात की ओर इशारा करता है कि पिछले कुछ वर्षों से दोनों नेताओं के बीच जारी कड़वाहट आज भी जारी है। दरअसल दोस्तों, एक दिन पहले रविवार को ही राज्यपाल ने कहा था कि बंगाल राज्य लोकतंत्र के लिए एक गैस चैम्बर बन गया है और अगले दिन ममता ने उन्हें ट्विटर पर ब्लॉक कर दिया। ममता बनर्जी ने एक संवाददाता सम्मेलन में कहा, मैं इसके लिए पहले से ही माफी मांगती हूं कि वे हर दिन कुछ न कुछ ट्वीट करके मुझे या मेरे अधिकारियों को गाली देते हैं। वे असंवैधानिक और अनैतिक बातें कहते हैं। वह सलाह देने नहीं बल्कि निर्देश देते हैं। चुनी हुई सरकार बंधुआ मजदूर बन गई है, इसलिए मैंने उन्हें अपने ट्विटर अकाउंट से ब्लॉक कर दिया है। मैं चिढ़ नहीं रही हूं। ममता बनर्जी ने यह भी आरोप लगाया कि राज्यपाल धनखड़ ने कई मौके पर मुख्य सचिव और पुलिस महानिदेशक को धमकी दी। उन्होंने कहा कि मैंने कई बार प्रधानमंत्री मोदी को पत्र लिखकर धनखड़ को हटाने की मांग की है। मुख्यमंत्री ने कहा, हालांकि अभी तक कोई कार्यवाही नहीं की गई। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, चुनाव आयोग की नई गाइडलाइन, 1000 लोगों के साथ रैली कर सकेंगे, 500 लोगों की इंडोर मीटिंग और 20 लोगों के साथ घर घर प्रचार की भी छूट। जी हां दोस्तों, देश में बढ़ते कोरोना मामलों और 5 राज्यों में विधानसभा चुनाव के मद्देनजर चुनावी रैलियों और रोड शो पर 31 जनवरी तक प्रतिबंध लगा था। सोमवार को चुनाव आयोग की बैठक हुई, जिसमें इस बैन को 11 फरवरी तक बढ़ाने का फैसला लिया गया है। हालांकि इन प्रतिबंधों के साथ थोड़ी राहत भी दी गई है, यानी कि प्रतिबंध के साथ साथ रैली में 1000 लोग शामिल हो सकेंगे। दोस्तों, chief election commissioner Sushil Chandra ने केंद्रीय स्वास्थ्य सचिव से मुलाकात के बाद रैलियों पर बैन की समीक्षा की। नए नियमों के मुताबिक इंडोर सभाओं में 500 लोगों के बैठने की इजाजत होगी, जबकि प्रत्याशी के साथ डोर टू डोर कैंपेन में 20 लोग जा सकेंगे। इससे पहले कोरोना के बढ़ते मामलों को देखते हुए चुनाव आयोग ने 5 राज्यों में 22 जनवरी तक रैलियों और रोड शो पर रोक लगा दी थी। हालांकि दोस्तों फिर इसे बढ़ाकर 31 जनवरी कर दिया गया। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, विराट कोहली ने टेस्ट कैप्टनसी छोड़ने पर तोड़ी चुप्पी, एम एस धोनी का इस बात के लिए दिया उदाहरण। जी हां दोस्तों, विराट कोहली ने दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ टेस्ट सीरीज में हार के बाद कप्तानी छोड़ने का ऐलान कर दिया था। उनके इस फैसले ने टीम मैनेजमेंट के साथ साथ फैंस को भी हैरान कर दिया। कोहली के इस फैसले के बाद तरह तरह की अटकलें लगाई जा रही थी, लेकिन हाल ही में विराट कोहली ने कप्तानी छोड़ने के फैसले को लेकर खुलकर बात की। उन्होंने कहा कि आगे बढ़ना भी लीडरशिप का एक हिस्सा है और लीडर बनने के लिए कप्तान बने रहना जरूरी नहीं। कोहली ने इसको लेकर महेंद्र सिंह धोनी का भी जिक्र किया। पीटीआई के मुताबिक पूर्व भारतीय कप्तान विराट कोहली ने कहा कि हर चीज का एक टाइम पीरियड होता है, आपको स्पष्ट रूप से इसके बारे में पता होना चाहिए। लोग कह सकते हैं कि इस आदमी ने क्या किया, लेकिन आप जानते हैं कि जब आप आगे बढ़ने और अधिक हासिल करने के बारे में सोचते हैं तो आपको लगता है कि आपने अपना काम किया है। इसके अलावा विराट कोहली ने टीम इंडिया के पूर्व खिलाड़ी एम एस धोनी का जिक्र करते हुए कहा कि जब धोनी टीम में थे तो ऐसा नहीं था कि वे लीडर नहीं थे, वे ऐसे व्यक्ति थे जिनसे हमेशा इनपुट की जरूरत पड़ती थी। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, बदले की राजनीति। प्रधानमंत्री मोदी ने यूपी में पहली वर्चुअल रैली में अखिलेश यादव पर साधा निशाना। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विपक्ष पर उत्तर प्रदेश में वोटरों को बीजेपी से बदला लेने के लिए प्रेरित करने का आरोप लगाया है। सोमवार को वर्चुअली एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए मोदी ने कहा कि यह राज्य की योगी आदित्यनाथ सरकार की विकास की नीतियों के खिलाफ विपक्ष की कुंठा से अधिक कुछ नहीं। उन्होंने इस संबंध में गरीबों के लिए घर, पिछड़ा वर्ग के लिए नीतियों, मेडिकल कॉलेजों, एक्सप्रेस हाईवे के जरिए कनेक्टिविटी को आगे बढ़ाना, मुस्लिम महिलाओं के लिए उठाए कदम और विवाह के लिए महिलाओं की न्यूनतम आयु बढ़ाने जैसी नीतियों का उदाहरण दिया। प्रधानमंत्री ने कहा कि हम उत्तर प्रदेश में बदलाव लाने का प्रयास कर रहे हैं और विपक्ष बदला लेना चाहता है। इन लोगों ने ऐसे लोगों को टिकट दिए हैं जिनका व्यवहार ही सबूत है। ये दंगे की मानसिकता वाले लोग हैं। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, बजट 2022 बजट के पहले 25 पार्टियों की बैठक में उठा पेगासस का मुद्दा, सरकार ने चर्चा से कर दिया इनकार। जी हां दोस्तों, संसद में मंगलवार को देश का आम बजट पेश किया जाएगा। उससे पहले ऑल इंडिया पार्टी मीटिंग हुई, जिसमें केंद्र सरकार की ओर से रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने साफ किया कि बजट सत्र के पहले आधे हिस्से में राष्ट्रपति के अभिभाषण और बजट से संबंधित सभी मुद्दों पर चर्चा हो सकती है। सोमवार को हुई ऑल पार्टी मीटिंग के दौरान कई दलों ने पेगासस जासूसी के मुद्दे को उठाया, जिससे साफ है कि बजट सत्र में हंगामा होना तय है। संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा कि बैठक में हमने यह साफ कर दिया है कि सुप्रीम कोर्ट की ओर से गठित कमेटी मामले की जांच कर रही है और बजट सत्र के पहले चरण में बजट से जुड़े मुद्दे ही उठाए जाएंगे। पेगासस के मुद्दे पर खुद विपक्षी पार्टियां ही सुप्रीम कोर्ट गई थी। यह मामला अब माननीय सुप्रीम कोर्ट के विचाराधीन है। ऐसे में इस मुद्दे पर संसद में चर्चा करने का कोई मतलब नहीं है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, दिल्ली में कोरोना संक्रमण के एक दिन में दो नए मामले, अड़तीस लोगों की हुई मौत। जी हां दोस्तों, देश की राजधानी दिल्ली में कोरोना संक्रमण का ग्राफ कम हो रहा है। लिहाजा सोमवार को दिल्ली में कोरोना संक्रमण के एक दिन में दो नए मामले सामने आए। लेकिन चिंता की बात यह है कि इस दौरान राजधानी में कोविड से अड़तीस लोगों ने दम तोड़ दिया। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, अब तक राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में कोरोना संक्रमण की दर छह पॉइंट बीस प्रतिशत हो गई है। इस दौरान पांच हजार पांच सौ दो मरीज ठीक भी हुए, जबकि एक्टिव मरीज अठारह हजार सात सौ उनतीस हैं। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में कोरोना की चाल धीमी होने पर कुछ पाबंदियों में ढील भी दे दी गई है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, न्यू पेंशन रूल, बड़ी खबर, फैमिली पेंशन पर सरकार ने जारी किए नए नियम। जी हां दोस्तों, केंद्र सरकार के कर्मचारियों के लिए जरूरी खबर है। सरकार ने फैमिली पेंशन को लेकर नया नियम जारी कर दिया है। केंद्रीय मंत्री जितेंद्र सिंह ने इसकी जानकारी दी है। दोस्तों जितेंद्र सिंह ने बताया कि मृत सरकारी कर्मचारियों के ऐसे बच्चे जो दिमागी रूप से अशक्त हैं, उन्हें भी फैमिली पेंशन का लाभ मिलेगा। जो बच्चे मानसिक विकार से ग्रस्त हैं, वे भी फैमिली पेंशन के हकदार हैं। दोस्तों आपकी जानकारी के लिए बता दें, मानसिक विकार से पीड़ित बच्चों को फैमिली पेंशन का लाभ नहीं मिलने से उनके लालन पोषण और रहन सहन में परेशानी होती है, क्योंकि वे अपना भरण पोषण करने में असमर्थ होते हैं। इन बच्चों को दूसरों पर निर्भर रहना पड़ता है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, मार्केट अपडेट, बजट के पहले बाजार ने दिखाया दम, सेंसेक्स आठ सौ अंकों की बढ़त के साथ हुआ बंद। जी हां दोस्तों, बजट से पहले सोमवार को भारतीय शेयर बाजार ने जोरदार बढ़त दर्ज की। सप्ताह के पहले दिन सेंसेक्स और निफ्टी मजबूती के साथ बंद हुए। सेंसेक्स आठ सौ तेरह पॉइंट चौरानवे अंकों की बढ़त के साथ अट्ठावन हजार चौदह पॉइंट सत्रह पर बंद हुआ। वहीं निफ्टी दो सौ सैंतीस अंकों की तेजी के साथ सत्रह हजार तीन सौ उनचालीस पर क्लोज हुआ। निफ्टी बैंक में दो सौ पचासी पॉइंट चौरानवे अंकों की तेजी देखने को मिली। दोस्तों, पिछले कई दिनों से बिकवाली झेल रहे बाजार में आज सप्ताह के पहले कारोबारी दिन जोरदार खरीदारी देखने को मिली। सेंसेक्स 500 अंकों से ज्यादा की तेजी के साथ ओपन हुआ। पूरे दिन निफ्टी के 50 से 50 में से 45 से ज्यादा शेयरों में तेजी देखने को मिली। पिछले 10 सालों में बजट के पहले इस बार सबसे ज्यादा तेजी देखने को मिली है। बजट से पहले विदेशी निवेशकों की बिकवाली से बाजार में गिरावट देखने को मिली थी, लेकिन बजट से ठीक एक दिन पहले बाजार में बुल्स ने वापसी की है। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, रूस में सीमा पर शुरू की ब्लड सप्लाई, यूक्रेन पर युद्ध का संकट बढ़ा। जी हां दोस्तों, जाने पूरी बड़ी खबर, लेकिन उससे पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर दोस्तों आपको अभी तक हमारी न्यूज पसंद आई है तो इसे एक छोटा सा लाइक जरूर दे दें, और अगर आपको पसंद नहीं आई है तो बेशक आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों लाइक और डिसलाइक जरूर कीजिए, क्योंकि दोस्तों यही हमारी मेहनत का फल होता है और इसी से हमें पता चलता है कि आपको हमारी वीडियोज पसंद आ रही है या नहीं। साथ ही दोस्तों अगर आप पहली बार हमारे यूट्यूब चैनल पर विजिट कर रहे हैं, पहली बार हमारे न्यूज वीडियो को देख रहे हैं, तो एक लाल बटन है सब्सक्राइब का, उसे दबाकर सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। तो दोस्तों जान लेते हैं रशिया और यूक्रेन के बीच में क्या है माजरा। दरअसल दोस्तों रूस ने यूक्रेन पर हमले की पूरी तैयारी कर ली है और वो किसी भी पल धावा बोल सकता है। अमेरिका का कहना है कि रूस ने यूक्रेन की सीमा पर ब्लड सप्लाई भी शुरू कर दी है, जिसका मतलब है कि वो युद्ध करने का मन बना चुका है। मास्को ने यह कदम इसलिए उठाया है ताकि जंग में घायल हुए अपने सैनिकों को जरूरत होने पर तुरंत खून मुहैया करवाया जा सके। यूएस का कहना है कि रूस ने सीमा पर सैनिकों के साथ साथ बड़ी संख्या में मेडिकल इक्विपमेंट की व्यवस्था भी की है, जो उसके मंसूबों को जाहिर करता है। सीएनएन की रिपोर्ट के अनुसार दो वरिष्ठ अमेरिकी रक्षा अधिकारियों ने शनिवार को बताया कि यूक्रेन की सीमा पर रूसी सैनिकों के जमावड़े के साथ ही वहां बड़ी संख्या में मेडिकल उपकरण भी मौजूद है। अब रूस ने वहां तक ब्लड सप्लाई भी शुरू कर दी है, जिससे पता चलता है कि वो हमला करने का मन बना चुका है। न्यूज एजेंसी राइटर्स ने सबसे पहले यूक्रेनी सीमा पर रूस द्वारा की जा रही ब्लड सप्लाई की जानकारी दी थी, जो संघर्ष की स्थिति में घायल सैनिकों की जान बचाने के लिए जरूरी होगा। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर, गोल्ड सिल्वर प्राइस टुडे, सोने की कीमतों में मामूली गिरावट, चांदी हुई सस्ती। जी हां दोस्तों, भारतीय सराफा बाजार में बीते कारोबारी दिन की तुलना में सोमवार को सोना चांदी सस्ता हो गया। सोने के दामों में मामूली गिरावट आई। 10 ग्राम सोने की कीमत आज सैंतालीस हजार पांच सौ सात रुपए प्रति 10 ग्राम रही, जबकि चांदी की कीमत साठ हजार नौ सौ चौदह रुपए प्रति किलोग्राम रही। सोने के दाम में 5 रुपए की कमी आई, जबकि चांदी की बात की जाए तो चांदी की दामों में भी मामूली गिरावट यानी कि मात्र 27 रुपए की गिरावट देखी गई। इसके बाद दोस्तों अगली बड़ी खबर।